आज हम समस्तीपुर लोकसभा की बात करेंगे, जिस लोकसभा की वजह से परिवार में टूट हो चुका है और एक बार फिर से परिवार टूटने वाला है। उसी समस्तीपुर लोकसभा की आज हम चर्चा करेंगे, जहां से अभी मौजूदा सांसद चिराग पासवान के चचेरे भाई प्रिंस पासवान है और अब चिराग पासवान चाहते हैं कि वो लोकसभा सीट उनके पाले में आ जाए, यानी पार्टी तो टूट चुकी है और वो अभी पशुपति पारस खेमे के सांसद हैं, तो चिराग पासवान चाहते हैं कि वो सीट उनके पास आ जाए। और उसके बाद हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से मामा और भांजे की लड़ाई जो है वो आपको देखने को 2024 में मिलेगी। लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। समस्तीपुर लोकसभा क्षेत्र का थोड़ा सा इतिहास जानेंगे। उन्नीस सौ इक्यानवे से संजय लाल जो है वो जनता दल से वहां से चुनकर सांसद बनते हैं और उसके बाद उन्नीस सौ छियानवे में अजीत कुमार मेहता कुशवाहा जो है वो राजद से चुनकर सांसद बनते हैं। फिर उन्नीस सौ अंठानवे में जब उपचुनाव होता है तो अजीत कुमार मेहता कुशवाहा ही राजद से सांसद बनते हैं और फिर उन्नीस सौ निन्यानवे के चुनाव में संजय लाल फिर से जेडीयू के वहां से सांसद बन जाते हैं। दो हज़ार चार में आलोक कुमार मेहता वहां से राजद के सांसद बनते हैं। उसके बाद दो हज़ार नौ में महेश्वर हजारी जेडीयू के सांसद बनते हैं। दो हज़ार चौदह में रामचंद्र पासवान वहां से सांसद एलजेपी के बनते हैं। फिर दो हज़ार उन्नीस में रामचंद्र पासवान एलजेपी के ही वहां से सांसद बनते हैं और साल के अंत तक उनकी मृत्यु हो जाती है और उसके बाद उनके बेटे प्रिंस पासवान वहां से सांसद बन जाते हैं। ये तो इतिहास रहा और अब ये जान लीजिए कि चौदह और उन्नीस की लड़ाई में कौन कितना वोट पाया है। तो दो हज़ार चौदह में रामचंद्र पासवान को वोट मिला दो लाख सत्तर हजार चार सौ एक वोट। वहीं कांग्रेस के उम्मीदवार अशोक कुमार को मिला दो लाख तिरसठ हजार पांच सौ उनतीस वोट, यानी छह हजार आठ सौ बहत्तर वोट से अशोक कुमार जो है वो चुनाव हार गए। वह उसी तरीके से दो हज़ार उन्नीस में रामचंद्र पासवान के सामने थे डॉक्टर अशोक कुमार, वही कांग्रेस के उम्मीदवार। रामचंद्र पासवान को वोट मिला पांच लाख बासठ हजार चार सौ तैंतालीस वोट। वहीं डॉक्टर अशोक कुमार को मिला तीन लाख दस हजार आठ सौ वोट, यानी कि दो लाख इक्यावन हजार छह सौ तैंतालीस वोटों से वो चुनाव हार गए। ये हो गया। और अब आपको हम बताएंगे कि दो हज़ार चौबीस की लड़ाई में कौन कौन है। एक तरफ जहां चिराग पासवान चाहते हैं कि समस्तीपुर लोकसभा क्षेत्र उनके पाले में कर दिया जाए, क्योंकि वहां से उनके भाई जो उनके साथ गद्दारी करके चाचा के साथ चले गए वो है, तो चिराग पासवान तमाम उन सीटों पर दावा कर रहे हैं जहां से उनके चाचा और उनके भाई सांसद हैं, जैसे कि हाजीपुर लोकसभा, जैसे कि समस्तीपुर लोकसभा, और साथ ही साथ उन सीटों पर भी दावा कर रहे हैं जहां से पशुपति पारस गुट के सांसद हैं, जैसे कि खगड़िया, नवादा और भी सीटें हैं और वहां से वो दावा कर रहे हैं। और अब लड़ाई में प्रिंस है, चिराग पासवान तो हैं ही, प्रिंस पासवान तो लड़ाई में रहेंगे ही क्योंकि वो वहां के मौजूदा सांसद हैं। भाजपा वहां से अपना किस्मत नहीं आजमाना चाहेगा क्योंकि वहां से भाजपा कभी लड़ाई में रहा ही नहीं है। समस्तीपुर में हमेशा राजद और जेडीयू के सांसद रहे हैं और उसके पहले आप देखेंगे तो कांग्रेस के सांसद रहे हैं, और जैसे ही कांग्रेस का वर्चस्व समाप्त हुआ उसके बाद राजद और जेडीयू के सांसद हो गए। और इस बार लड़ाई में महेश्वर हजारी भी हैं। महेश्वर हजारी 2009 में वहां से सांसद रहे। महेश्वर हजारी प्रिंस पासवान के मामा हैं और मामा भांजे की लड़ाई जो है वो मैदान में देखने को मिलेगी। महेश्वर हजारी अपने भांजे को इशारों इशारों में बता देते हैं कि आप संभल जाना, इस बार इस बार हम मजबूती के साथ आएंगे, क्योंकि नीतीश कुमार ने महेश्वर हजारी से कह दिया है कि आपको वहां से तैयारी करना है, आपको वहां से चुनाव जीतना है। साथ ही साथ कांग्रेस के डॉक्टर अशोक कुमार भी अभी मैदान में हैं, उनकी तस्वीर आप यहां नहीं देख रहे होंगे क्योंकि अहजह की स्थिति है, कांग्रेस के खाते में ये सीट नहीं जाने वाली है। राजद और जदयू जो है वो आपस में ही सुलह करेगी क्योंकि यहां से राजद और जेडीयू के ही सांसद है। कांग्रेस के उम्मीदवार जब से चुनाव लड़ रहे हैं, आपको 2014 से वो चुनाव लगातार हार रहे हैं, इसलिए इस बार ये सीट जो है वो कांग्रेस को नहीं दी जाएगी। जेडीयू नहीं तो राजद के पास ही सीट रहेगी इंडिया के तरफ से, और एनडीए के तरफ से ये सीट जो है या तो चिराग पासवान के पास जाएगा या तो फिर पशुपति पारस के पास जाएगा। यदि पशुपति पारस के पास जाता है तो प्रिंस पासवान चुनाव लड़ेंगे, और यदि चिराग पासवान के पास जाता है तो चिराग पासवान अपनी बहन को वहां से चुनाव लड़ाने के बारे में सोच रहे हैं। वो सोच रहे हैं कि जमुई से हम चुनाव लड़ ले, हाजीपुर से मां को चुनाव लड़ा दे और समस्तीपुर से बहन को चुनाव लड़ा दे। अब देखने वाली बात यह है कि इंडिया गठबंधन जो है उसमें से किसके पाले में ये सीट जाता है, राजद के पाले में या फिर जेडीयू के पाले में। और दूसरी तरफ एनडीए गठबंधन है, उसमें भी ये देखना है कि ये किस पाले में सीट जाता है, चिराग पासवान के पाले में या फिर प्रिंस पासवान के पाले में। लेकिन जिसके भी पाले में जाएगा लड़ाई बहुत दिलचस्प होने वाली है। यदि प्रिंस पासवान वहां से चुनाव लड़ेंगे तो मामा भांजे की लड़ाई जो है वो आपको देखने को मिलेगी। देखते हैं 2024 में क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहें Janta Junction.